ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ number 1 news app DainikSavera Times.
Winters में क्या होता है कि जो रेस्पिरेटरी वायरस है, हमारी जो और सांस संबंधित बीमारियाँ वो भी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और उसके साथ कोरोना होना, तो ये मामले को और भी ज़्यादा गंभीर कर देता है। स्टिग्मा बना हुआ है कि अच्छा मैं पॉजिटिव आ गया, तो हम इसमें बात कर रहे थे कि इसमें आपको सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, पर कहीं ना कहीं लोगों ने इमोशनल डिस्टेंसिंग करना भी शुरू कर दिया।
पूरे देश में दिल्ली में सबसे ज़्यादा कोरोना के केस आ रहे हैं। एक औसत सात हज़ार आठ हज़ार की रोज़ाना हो रही है। लेकिन डराने वाली चीज़ ये है कि मौतों का सिलसिला लगातार बढ़ रहा है, सौ से ज़्यादा मौतें रोज़ हो रही हैं। ये सब की तरफ से कहा जा रहा है कि ये थर्ड वेव है, कोई कह रहा है सेकंड वेव है। ये वेव्स होती क्या हैं और कोरोना में इसका क्या आ, किस तरह मापा जाता है, और भी के मामलों पर खुल के बात करेंगे। मेरे साथ मेडिकल एक्सपर्ट समीर भाटी जी मौजूद हैं। भाटी जी, केसेस दोबारा बढ़ने लगे, कहा कि पहले पीक आ गई, पीक चली गई, दोबारा आ गई। ये पीक क्या होती है और वेव्स क्या हैं ये?
जी बिल्कुल, जिस तरह से हम हमें सुनने को मिल रहा और देखा जा रहा है कि पहले फर्स्ट वेव की बात हो रही थी, फिर सेकंड वेव की, और अभी जैसा बात किया जा रहा है कि थर्ड वेव, उसमें भी फिर दो तरह दो तीन तरह से बातें हैं। हम ये कह सकते हैं कि सेकंड वेव चल रही है और सेकंड वेव में अभी पीक आया है, है ना। तो ये सब चीज़ें जो है एपिडेमियोलॉजिस्ट का डेटा के ऊपर बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर देखी जाती है। बट अगर हम इस तरह से ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो जो पहले शुरू में जिस फर्स्ट पीक की बात की जा रही थी, या जब हम मार्च अप्रैल मई के अंदर जो केसेस हो रहे थे, उस टाइम जो पॉजिटिविटी रेट था या उस टाइम जो ट्रांसमिशन रेट था, जिस तरह से केसेस बढ़ रहे थे, वो अभी देखा जा रहा है। बट अब ज़्यादा सीवियरिटी देखी जा रही है। इस टाइम आप इसको चाहे सेकेंड वेव की पीक कहिए या आप इसको थर्ड वेव कहिए, बट इसमें सीवियरिटी ज़्यादा देखी जा रही है। हम बात कर रहे थे नवरात्रों के टाइम से, जब फेस्टिवल सीजन शुरू हो रहे थे उस टाइम से प्रिडिक्शन की जा रही थी और बताया जा रहा था कि फेस्टिवल के बाद विंटर सीज़न के अंदर और जब दिल्ली में पोल्यूशन बढ़ जाता है उस टाइम ये जो पॉजिटिविटी रेट है ये बढ़ जाएगा, डिजीज़ की सीवियरिटी भी बढ़ जाएगी। पोल्यूशन के टाइम और सर्दियों में ख़ास तौर पे Winters में क्या होता है कि जो रेस्पिरेटरी वायरस है, हमारी जो और सांस संबंधित बीमारियां वो भी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और उसके साथ कोरोना होना, तो ये मामले को और भी ज़्यादा गंभीर कर देता है। और वैसा ही अभी देखा जा रहा है। हम देख रहे हैं कि अब हमारे पास जिस तरह के जो पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं ज़्यादातर सभी सिम्टमेटिक है और उनको निमोनिया वगैरह काफ़ी डेवलप हो रहा है। इसमें दो तीन चीज़ें और भी देखने वाली है कि जैसे हमारे हम पेशेंट्स ने कहीं टेस्ट कराया, उसने कहीं भी किसी भी कैंप में टेस्ट कराया और उसको उसको 17 डेज़ के लिए आइसोलेशन के लिए एडवाइस कर दिया गया।
एडवाइज्ड होने के बाद उसकी मॉनिटरिंग कितनी हो रही है, अगर उसकी मॉनिटरिंग ठीक तरीके से नहीं हो रही तो कई बार उसको पता नहीं लगता, वो अपने सिम्टम्स को इग्नोर कर देता है और जब वो बाद में आता है तो उस टाइम वो काफ़ी सीवियर कंडीशन में होता है। अब इसमें दो बातें और हैं देखने वाली कि हाँ, हम टेस्टिंग की कैपेसिटी पे बात तो कर रहे थे कि टेस्टिंग की कैपेसिटी हमें बढ़ानी है, बढ़ानी है, ठीक है, और वो हम बढ़ा भी रहे थे, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है कि टेस्टिंग की कैपेसिटी काफ़ी बढ़ चुकी है, पर टेस्ट कराने के लिए लोग अभी भी हेजिटेट कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा इस बीमारी में देखा गया है कि अगर आप टाइम से टेस्ट करा लें और टाइम से ट्रीटमेंट शुरू करा लें तो इलाज बहुत अच्छे तरीके से हो जाता है। इसमें कई बार इलाज देरी में कराने के बाद ही जो ये हम देख रहे हैं मौतों का आंकड़ा है ना, ये जो सीवियरिटी ऑफ डिजीज़ ये तभी होती है। एक चीज़ तो ये वाली, दूसरी इसके अंदर हमारी जो बेड्स की कैपेसिटी थी, अभी भी जो हमारे पास फ़ोन आते हैं, पेशेंट्स फ़ोन करते हैं, सबकी बेड अवेलेबल नहीं हो रहा। टेस्ट तो फिर भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, आप करा सकते हैं, सरकारी हॉस्पिटल्स में भी टेस्ट की सुविधा उपलब्ध है और काफ़ी कैंप्स भी लग रहे हैं टेस्ट के लिए, बट जो बेड अवेलेबल होना वो काफ़ी मुश्किल हो रहा है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं कि जो हमारे हाथ में है, जो हमारे कंट्रोल में है, उन चीज़ों को हमें ठीक करते रहना पड़ेगा सिस्टम में कि ठीक है, सर्दियाँ हमारे कंट्रोल में नहीं है या पॉल्यूशन काफ़ी हद तक हमारे कंट्रोल में नहीं है या सर्दियों में जो रेस्पिरेटरी वायरस बढ़ता वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, पर जो बेड की कैपेसिटी बढ़ाना वो तो हमारे कंट्रोल में है काफ़ी हद तक और उसको हमें साइमल्टेनियसली बढ़ाते रहना पड़ेगा, चाहे ग्राफ कम हो डिजीज़ का या ग्राफ बढ़े। अभी हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि अपने रिसोर्सेज को ठीक तरह से करते रहें ताकि हमारा सिस्टम लड़खड़ाए ना। जब भी ये वेव की जो हम बात कर रहे हैं जो ऊपर नीचे चल रहा है, अगर ये बढ़ता है तो हमारे पास सिस्टम पूरी तरह से ठीक रहे जब तक कि वैक्सीन ना आए कोई।
एक एक इसी से जुड़ा सवाल है, जिस तरह वेव इस तरह चलती है तो पहले वायरस पीक पे जाता है, फिर चलो लोग अवेयर होते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, फिर डाउन आ जाता है, फिर दोबारा जब पीक पे आता है तो क्या वो म्यूटेन होके आता है, क्या नए शक्ल में नई ताकत के साथ आता है, या पुराने को ही लोग ध्यान देना छोड़ देते हैं तो दोबारा ऊपर चढ़ जाता है, इस तरह का होता है?
इसमें देखिए एक समझने वाली बात है, जो अभी हम बात कर रहे थे या जिस जो अभी हम थर्ड वेव की बात कर रहे हैं, इसका एक डिफरेंट कारण है कि अभी जो एकदम से सडन स्पाइक हुआ है उसके पीछे दो तीन कारण हैं। जैसा हमने बताया कि फेस्टिवल सीजन और उसमें काफ़ी हद तक भीड़ होती है, तो भीड़ के अंदर ये ट्रांसमिशन रेट ज़्यादा बढ़ जाता है। आप जो म्यूटेशन की बात कर रहे हैं या और भी ज़्यादा खतरनाक, उसका कारण तो अभी ये इसीलिए देखा जा रहा है क्योंकि रेस्पिरेटरी वायरस और सांस संबंधित बीमारियाँ भी इस समय बढ़ जाती है, तो इसलिए ये लग रहा है कि और भी ज़्यादा खतरनाक है। इस पर अभी बहुत सारी रिसर्च बाकी है क्योंकि अभी देखा, अभी अगर हम देखें तो जो फर्स्ट पॉजिटिव केस आया था उसको लगभग अब एक साल हुआ है, तो नया वायरस है और अभी रिसर्च में और सब चीज़ों में तो समय दिया ही नहीं जा पा रहा क्योंकि अभी तो हम जो ग्राउंड लेवल पर जो एक्यूट चीज़ें हैं उनको मैनेज करने में लगे हुए हैं।
हाँ, सर्दी आ रही है, सब लोग ढक के कपड़े डालते हैं, पूरे कपड़े मुँह भी ढका रहता है। तो लोगों में लोग ये कह रहे हैं, उनके सोचना है कि वायरस कम हो जाएगा क्योंकि पूरा मुंह सब कुछ ढका रहेगा, कपड़े भी ढके रहेंगे तो हमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, ऐसा है कुछ?
जी, ऐसा कुछ नहीं है, ये भी एक मिथ है। कई बार आपको ल- सर्दियों में अ, क्यों ट्रांसमिशन रेट ज़्यादा बढ़ रहा है? सर्दियों में भी क्लोज एटमॉस्फेयर में लोग रहते हैं। हमने देखा है कि फैमिली के अंदर भी पूरे के पूरे घर में लोग पॉजिटिव हो जाते हैं, सारा एक फैमिली मेम्बर पॉजिटिव है, बाकी भी सब फैमिली मेम्बर पॉजिटिव हो गए। पोल्यूशन की वजह से हम खिड़कियाँ और ये सब कुछ बंद रखते हैं और घर का एटमॉस्फेयर, घर में जो पॉजिटिविटी रेट है, ट्रांसमिशन है, वो ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सर्दियों में अभी देखा गया है कि ये ज़्यादा बढ़ गया और अ, हम ढक के रखें अपने आप को, उससे हमें इन्फेक्शन नहीं होगा। इसके अलावा बहुत सारी बातें हैं कि हमें जो दूसरे और भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर्स हैं उनको फॉलो करना है। अब भी आप देखेंगे कि बाज़ार में आपको लोग मिलेंगे कि ठीक है, अ, अगर वो खा रहे हैं तो उनको मास्क तो नीचे करना ही पड़ेगा। अभी भी बहुत इस तरह की आप देखेंगे चीज़ें कि कहीं बहुत काफ़ी हद तक लोग केयरलेस वाला एटीट्यूड अपना रहे हैं और जिसकी वजह से जो है वायरस का ट्रांसमिशन बढ़ता ही जा रहा है।
एक जिस तरह सर्दी आ चुकी है लगभग, तो मौसम बदल रहा है, हर तीसरे आदमी को सर्दी खांसी जुकाम है, बुखार भी हो रहा है, तो कैसे पता लगाएं कि हमें कोरोना कराना चाहिए या नॉर्मल घर की पैरासीटामोल या कोई दवाई खा के ठीक हो जाएंगे?
देखिए, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट ये वाली बात है कि किसी भी तरह के कोई अपने सिम्टम्स को इग्नोर ना करे और अपनी जो क- फैमिली फिजिशियन है उनसे एक बार ज़रूर बात कर लें, क्योंकि कुछ-कुछ सिम्टम्स है जो बिल्कुल मिलते-जुलते होते हैं। और जैसा कि अभी हमने पहले भी बताया कि टाइम से अगर हम टेस्ट को नहीं करा पाएंगे और उसको बीमारी को डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे तो फिर काफ़ी हद तक अ, जो डिजीज़ की सीवियरिटी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बहुत अ, हद तक देखा गया है कि आप घर में आराम से ठीक हो सकते हैं अगर हर चीज़ को आप ठीक तरीके से मॉनिटर करें, पर जो सिम्टम्स को इग्नोर कर देते हैं उससे अ, थोड़ी और चीज़ें बढ़ जाती है। और अभी देखा गया है कि और हमने इस बार देखा है कि डेंगू भी काफ़ी कम रहा है, मलेरिया भी काफ़ी कम रहा है, टाइफाइड या और भी जो हमारी इवन जो पोस्ट मानसून जो बीमारियां थी वो भी काफ़ी कम थी। अ, अभी जो देखा गया है सबसे ज़्यादा तो कोविड पॉजिटिव केसेस ही आ रहे हैं।
हाँ, लोग टेस्टिंग तो हर जगह हो रही है, फ्री में भी हो रही है, कम रेट में भी हो रही है, आ, लेकिन जहाँ कहीं कैंप लगता है लोग दूसरी तरफ से चले जाते हैं। लोग डर रहे हैं, लोग ये सब कह रहे हैं कि टेस्ट कराए तो पॉजिटिव आ जाएंगे, इसलिए टेस्ट कराओ मत, ये धारणा हो गई है।
जी, इसके अलावा एक ये लगता है शुरू से जैसा इस बीमारी को लेके एक लोगों के अ, उसमें एक स्टिग्मा बना हुआ है कि अच्छा मैं पॉजिटिव आ गया तो हम इसमें बात कर रहे थे कि इसमें आपको सोशल डिस्टेंसिंग करनी है, पर कहीं ना कहीं लोगों ने इमोशनल डिस्टेंसिंग करना भी शुरू कर दिया। को लगता है कि अच्छा ये पॉजिटिव आ गया तो फिर अ, पता नहीं सोसाइटी में मेरे से डिस्टेंसिंग, मतलब अभी, अभी भी, अभी भी इसको अ, लोग स्टिग्मा मान रहे हैं थोड़ा, इसलिए इससे लोग बचते हैं। बट ये माइंडसेट को ठीक करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो ठीक हम नहीं करेंगे माइंडसेट को तो बीमारी पे कंट्रोल पाना बड़ा मुश्किल होगा। इसमें सभी फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। टेस्टिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि बिना टेस्ट के तो हम आइसोलेट भी नहीं कर सकते, ट्रैक भी नहीं कर सकते, ट्रीट भी नहीं कर सकते। तो टेस्टिंग तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी बीमारी को कंट्रोल करने के लिए।
मतलब ये जो सर्दियों का टाइम है, ये ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत इसमें है।
सर्दियों के टाइम में बहुत ही एहतियात बनने की ज़रूरत है। ब- जिस तरह से मैंने बताया कि रेस्पिरेटरी वायरस बढ़ जाते हैं, तो इसमें हमें ज़्यादा, क्योंकि अगर हम इसमें अ, थोड़ी भी लापरवाही करेंगे तो बीमारी की सीवियरिटी ज़्यादा बढ़ जाती है। और जैसा मैंने आपको बताया कि अभी हमारे पास बहुत ज़्यादा
सर्दी में होता क्या है कि ज़्यादा देर तक ज़िंदा रहता है वायरस या हवा में ऊपर अपर लेयर ठंडी हवा कर करके वो ऊपर रहता है?
सर्दियों के अंदर जैसा हमने बताया कि सर्दियों के अंदर जो और भी रेस्पिरेटरी वायरस है, अ, वायरस और भी होते हैं कई तरह के, जो रेस्पिरेटरी वायरस है वो सर्दियों में अधिक बढ़ जाते हैं।
जो सांस वाले वायरस।
हाँ, सांस वाले और सांस संबंधित बीमारियां भी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। और हम देखते हैं कि दिल्ली तो वैसे भी most polluted city in the world है। यहाँ पे हमारी जो लंग्स की ऑलरेडी कैपेसिटी है लोगों की, वो उतनी अच्छी नहीं है, है ना। और दिल्ली की क्या बात करें, अब तो एनसीआर और सब जगह भी हम देख रहे हैं पोल्यूशन का स्तर इसी तरह से बढ़ गया है, और भी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में भी इस तरह का पोल्यूशन का लेवल बढ़ गया, तो हमारी जो लंग्स की वाइटल कैपेसिटी भी वैसे कम हो जाती है ना, जो हमारी लंग्स की क्षमता है वो फंक्शन वो भी थोड़ा कम रहता है। तो ये अ, दो चार प्रमुख कारण है जिसकी वजह से जो है हमें अगर इन्फेक्शन भी हो जाता है साथ में अ, कोविड का, तो वो और ज़्यादा सीवियर हो जाता है।
तो बिल्कुल सर्दियाँ में ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है क्योंकि रेस्पिरेटरी बीमारियाँ, सांस की जो बीमारियाँ हैं और ज़्यादा बढ़ जाती हैं और कोरोना के चलते ज़्यादा एहतियात बरतने की ज़रूरत है और टेस्टिंग जितना हो सके उतनी कराई जाए। दिल्ली से कैमरामैन लक्ष्य के साथ Nitin Dhiman, DainikSavera TV.
All world open challenge 17 time gold medalist Mian Rafiq Mohammad, ਪੰਡਿਤ, ਮੌਲਵੀ, ਬੇਗਮ, ਤਾਂਤਰਿਕ, ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਠੱਗਾਂ ਤੋਂ ਸਾਵਧਾਨ। ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਵਸ਼ੀਕਰਨ, ਸੱਟਾ ਨੰਬਰ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ, ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚ ਅਣਬਣ, ਵਿਦੇਸ਼ ਚ ਪੱਕਾ ਹੋਣਾ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲਣਾ, ਸਿਰਫ 31 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਧਾਨ। Free free free. Mian Rafiq Mohammad, mobile 84374 94647, 84374 94648।